हेलो एवरीवन, आपका ANJISHA STUDIES में स्वागत है गाइस। आज हम करेंगे जीके के 25 क्वेश्चंस। तो चलिए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिएगा। देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सतवंजा के विद्रोह के समय लखनऊ में प्रमुख नेता कौन थे? बेगम हजरत महल और इनका बेटे का नाम था बरजेश कादिर। ओके, तो इन्होंने ब्रिटिश सरकार के अधिकारियों के साथ लड़ाई लड़ी थी। वो अधिकारी थे हेनरी लॉरेंस और कैंपबेल, जिनके साथ इनका युद्ध हुआ था। ओके, तो चलिए हमारा सेकंड क्वेश्चन। गाइज अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए हमारा सेकंड क्वेश्चन है, 1919 के अधिनियम में क्या-क्या हुआ था? तो इस समय मुसलमानों को अलग निर्वाचन मंडल दे दिया गया था और मॉर्ले मिंटो सुधार भी इसी अधिनियम के अंतर्गत आता है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संघ की आधिकारिक भाषा कौन से आर्टिकल में है? 343 में आर्टिकल में भारतीय संघ की आधिकारिक भाषा का वर्णन किया गया है। अभी देखिए fourth number question, supreme court का जज बनने के लिए कम से कम कितने साल तक हाई कोर्ट का जज रहना होगा? 5 साल तक आपको हाई कोर्ट का जज रहना होगा, तभी आप सुप्रीम कोर्ट का जज बन सकते हैं। अभी देखिए फाइव क्वेश्चन, गांधी जी की नवजीवन पत्रिका किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? 1919 में गांधी जी की नवजीवन पत्रिका प्रकाशित हुई थी। भारतीय संविधान को किसने बनाया है? संविधान सभा के द्वारा भारतीय संविधान को बनाया गया था। ओके, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना करी थी। ऋग्वेद में किस नदी का वर्णन सबसे अधिक मिलता है? सिंधु नदी का वर्णन ऋग्वेद में सबसे अधिक मिलता है। संविधान द्वारा भारत के संविधान को तैयार करने के लिए कितनी समितियों का गठन किया गया था? 7 समितियों का गठन किया गया था संविधान सभा के द्वारा संविधान को तैयार करने के लिए, जैसे प्रारूप समिति, संघ समिति। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है महेंद्रगिरी। भारत के पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है। पर्वत श्रृंखलाओं जो पश्चिम में गुजरात से लेकर उत्तर में दिल्ली तक फैली हुई है उसे क्या बोला जाता है? अरावली बोला जाता है। अभी देखिए ट्वेल्व क्वेश्चंस, बौद्ध, जैन एवं ब्राह्मण धर्मों में कौन सी धारणा एक जैसी है? कर्मवाद के सिद्धांत पर बल दिया गया है, ये सभी में एक ही जैसा है। ओके, अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाए जाने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? विश्वनाथ प्रताप। ओके, जैसे कि विश, इसे विषभ से विश्वास आ रहा ना, विश्वास तो यानी कि अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा किसे हटाया गया था? विश्वनाथ प्रताप जी को। प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? श्री अटल बिहारी वाजपेयी। ओके, किस महासागर में बरमुंडा त्रिभुज क्षेत्र स्थित है?
अटलांटिक में बरमुंडा त्रिभुज क्षेत्र स्थित है। यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? यकृत में। ओके, नाट्य शास्त्र की रचना किसने की है? भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र की रचना की है। ग्यारहवीं अनुसूची किससे रिलेटेड है? पंचायती राज से रिलेटेड है ग्यारहवीं अनुसूची। ओके, तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992-1993 में पंचायती राज को ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। ओके, और न्याय नीति निर्देशक सिद्धांतों में पंचायती राज से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है? तो 40 आर्टिकल है जो कि नीति निर्देशक सिद्धांतों में पंचायती राज से रिलेटेड है, 40 आर्टिकल है। ओके, अभी देखिए 19 क्वेश्चन, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? ब्रिटिश सरकार के द्वारा गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किया गया था। भारत में बायोग्राफिकल जोन की संख्या कितनी है? 10 है। ओके, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व की ओर। ओके गाइस, 1948 में ओलंपिक कहाँ पर आयोजित किए गए थे? लंदन में। देखिए इकाठवां संविधान संशोधन जो कि 1989 में पास हुआ था, किससे रिलेटेड है? इसके द्वारा 21 साल से मतदान की आयु को घटाकर, सॉरी यहाँ पे 1 आएगा, 18 साल कर दिया गया था। ओके गाइस, तो हमसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 18 साल कब कर दी गई थी एज मतदान की, तो इकसठवां संविधान संशोधन जो कि 1989 में पास हुआ था। 101वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? जीएसटी से संबंधित है। हमारे यहाँ कनाडा से लिया गया है, सेंट्रल और स्टेट दोनों में है। ओके, हरित क्रांति किससे संबंधित है? खाद्यान्न उत्पादन से। इंडिया में स्वामीनाथन को हरित क्रांति के पिता माना जाता है।